हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। तो मेरा नाम है दीपक और मैं स्वागत करता हूँ आपका आपके प्यारे channel Deepakbiologyclassesandjobteller में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि बेसिक है। अगर आप अमीनो एसिड्स पढ़ रहे हैं तो और अमीनो एसिड प्रॉपर्टीज़ पढ़ना चाहते हैं तो आपको ये जो बेसिक टॉपिक है जो कि achiral and chiral amino acids के बारे में है, ठीक है। तो इसको हम पढ़ेंगे डिटेल में और जानेंगे ये आखिर है क्या। और तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार मेरे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इस टाइप के जो वीडियोज़ हैं उनके नोटिफिकेशन जो है आपको मिलते रहें। और साथ ही साथ जो बेल आइकन उसे प्रेस कर लीजिए ऑल पे ताकि आप मेरे किसी वीडियो को मिस ना कर सकें। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए हम आज बात करेंगे इस टॉपिक पे achiral and chiral amino acids पे, ठीक है। तो देखिए achiral chiral amino chiral amino acid में अगर हम बात डिफरेंट लाइक अगर हम डिफ्रेंशिएट करें तो only one amino acid there which is not optically active, ठीक है। यानी कि अगर हम बात करें तो ग्लाइसिन को छोड़ के, तो यहाँ पे सिर्फ ग्लाइसिन को except, except glycine all others और other amino acids, amino acids are optically active, ठीक है। तो सिर्फ ग्लाइसिन को छोड़ के जितने अदर अमीनो एसिड, चाहे आपका alanine, valine, threonine, tryptophan, phenylalanine, n number of दो रिमेनिंग अमीनो एसिड्स हैं वो सारे जो ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं। लेकिन ग्लाइसिन क्यों एक ऐसा अमीनो एसिड है जो ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होता है, ठीक है। तो ये जो है वो ये जो ग्लाइसिन है और जो अदर अमीनो एसिड है इन सब की एक प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। तो हम उस प्रॉपर्टी के बारे में जानेंगे कि क्यों जो है ग्लाइसिन जो है वो ऑप्टिकली एक्टिव नहीं है जबकि जो अदर अमीनो एसिड्स हैं वो ऑप्टिकली एक्टिव है। तो क्या ऐसा रीजन है? तो ये जो ग्लाइसिन इसका डायरेक्टली जो रिलेशन है वो है achiral कार्बन एटम से, ठीक है। वाइल अदर अमीनो एसिड्स का क्या है कि इनका जो रिलेशन है वो एक टाइप का है किरल कार्बन एटम से, ठीक है। तो एक किरल और किरल कार्बन एटम्स क्या है उसके बारे में हम पहले जानेंगे ताकि आपका जो ये डाउट है वो क्लियर हो जाए, ठीक है। तो देखिए अगर हम ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर बना के देखें, ठीक है, तो मैं आपको स्ट्रक्चर बना के दे दिखा देता हूँ। तो हम ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर बनाते हैं तो ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। तो ये आपका ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर है। तो आप जब स्ट्रक्चर बनाएँगे तभी आपको जो यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिलेगा कि ग्लाइसिन और अदर अमीनो एसिड्स में जो है क्या डिफरेंस है, जिसकी वजह से जो है आपको ग्लाइसिन जो है वो ऑप्टिकली इनएक्टिव है while the other amino acids they are optically active. तो आपको स्ट्रक्चर देखने के देख के भी आप जो है पता कर सकते हैं और रीजन क्या है वो भी आप जो स्ट्रक्चर देख के जो है वो पता लगा सकते हैं। तो मैं आपको तब भी यहाँ पे एक बार समझा देता हूँ।
ठीक है, तो ये मैंने यहाँ पे देखिए ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर बना लिया है और साथ ही साथ जो है मैंने आपको यहाँ पे एलानिन का स्ट्रक्चर बना लिया है। ठीक है, अब achiral का मतलब ये है कि सबसे पहले आपको किरल का मतलब बता देता हूँ। तो किरल अमीनो एसिड्स का मतलब क्या है कि अमीनो एसिड्स में जो कार्बन होता है, ठीक है, सपोज ये कार्बन है, अब इस कार्बन के तो जो है कार्बन जैसे हमें पता है कि वैलेंसी जो है फोर है, तो इसमें देखिए फोर वैलेंसी यानी फोर जो इसकी वैलेंसी है उसमें आप देख सकते हैं कि डिफरेंट जो है फंक्शनल ग्रुप अटैच रहते हैं, डिफरेंट साइड चेन होती है। तो यहाँ पे देखिए ग्लाइसिन में क्या है, यहाँ पे एक हाइड्रोजन अटैच है, एक यहाँ पे हाइड्रोजन अटैच है, एक यहाँ पे अमीनो ग्रुप अटैच है और यहाँ पे आपका कार्बोक्सिलिक ग्रुप अटैच है। ठीक है, इस कार्बन से जो कि अल्फा कार्बन है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं एलानिन में एक आपका सी एच थ्री ग्रुप या मिथाइल ग्रुप अटैच है, एक आपका अमाइन ग्रुप, एक आपका कार्बोक्सिलिक ग्रुप, एक आपका हाइड्रोजन ग्रुप अटैच है। ठीक है, तो ये आप स्ट्रक्चर देख के पता लगा सकते हैं ग्लाइसिन और एलानिन में क्या डिफरेंस है। ग्लाइसिन में आप जब गौर से देखेंगे तो आपको यहाँ पे दो हाइड्रोजन जो एटम है वो कार्बन की साइड चेन से जो है अटैच दिखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए एक जो कार्बन की वैलेंसी है उसमें हाइड्रोजन ग्रुप है, दूसरे में भी हाइड्रोजन ग्रुप है, थर्ड में अमीनो ग्रुप है, फोर्थ में आपका कार्बोक्सिल ग्रुप है। वहीं अगर एलानिन की बात करें तो एलानिन में क्या है, एक आपका मिथाइल ग्रुप है, दूसरा साइड चेन से जो आपका अमीनो ग्रुप अटैच है, थर्ड से आपका कार्बोक्सिल ग्रुप और जो फोर्थ है उससे आपका हाइड्रोजन ग्रुप। तो आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर देख के पता लग जाएगा कि इस वाले कार्बन में जो एलानिन का जो कार्बन है उसमें फोर डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप या फोर डिफरेंट साइड चेन है। ठीक है, वही अब बात है ग्लाइसिन की, तो ग्लाइसिन में यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे आपका दो जो फंक्शनल ग्रुप या साइड चेन है वो सिमिलर है। तो यहाँ पे हाइड्रोजन एटम है, यहाँ पर भी हाइड्रोजन एटम है। नेक्स्ट आपका अमीनो ग्रुप है और जो फोर्थ नंबर है वो आपका कार्बोक्सिल ग्रुप है। तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि ये जो कार्बन है ग्लाइसिन का जो कार्बन है वो achiral है। क्या है? achiral है। वहीं हम बात करें एलानिन का जो कार्बन है ये कायरल है। ठीक है, तो यहाँ पे कायरल का मतलब क्या होता है, जब भी जो है आपका यहाँ पे कायरल से मतलब ये है कि आपका जो कार्बन एटम है, टेट्राहेड्रल कार्बन एटम है, वो अगर फोर डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंट से अगर अटैच है तो उसे हम कायरल बोलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो आपका कार्बन है यहाँ पे आपको फोर डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंट देखने को मिल रहे हैं। एक आपका जो हाइड्रोजन, या हम बोल सकते हैं फोर डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप भी बोल सकते हैं। एक आपका यहाँ पे हाइड्रोजन हो गया, दूसरा आपका कार्बोक्सिलिक ग्रुप, थर्ड आपका जो है अमीनो ग्रुप, फोर्थ आपका मिथाइल ग्रुप। तो इसीलिए जो एलानिन का जो कार्बन ये कायरल है और ये ऑप्टिकली एक्टिव है, ऑप्टिकली एक्टिव है। ऑप्टिकली एक्टिव का मतलब क्या है कि ये जो लाइक अमीनो एसिड है, it has the property to rotate the plane of polarise light. ठीक है, या क्लॉकवाइज कर सकता है या काउंटर क्लॉकवाइज कर सकता है। आपने डी और एल भी सुना होगा, एक डेक्स्ट्रो रोटेटरी, एक लेवियर रोटेटरी। ठीक है, तो अगर जो ये अमीनो एसिड है, अगर ये प्लेन ऑफ पोलराइज राइट को अगर क्लॉकवाइज रोटेट करता है, क्लॉकवाइज, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, डेक्स्ट्रो रोटेटरी।
वहीं अगर ये एंटी क्लॉकवाइज करता है तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, लेवियो रोटेटरी। तो इसको हम लोग डिटेल में बाद में जाने के लिए मैंने आपको बस बता दिया है क्योंकि रिलेटेड ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड से या ऑप्टिकली एक्टिव अमीनो एसिड से, इसलिए मैंने आपको यहाँ बता दिया, ठीक है। तो यहाँ पे जो एलानिन का जो कार्बन है वो कायरल कार्बन है, क्योंकि इससे जो है four different amino group, four different functional group या कॉन्स्टिट्यूएंट अटैच है, इसीलिए जो है ये कायरल है और ये जो है ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड है या ऑप्टिकली एक्टिव अमीनो एसिड है। तो it has the property to rotate the plane of polarise light either clockwise, अगर क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है तो डेक्स्ट्रो रोटेटरी या पॉजिटिव बोल सकते हैं। और दूसरा क्या है आपका लेवियो रोटेटरी, यानी कि अगर एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है तो उसे हम क्या बोलेंगे, लेवियो रोटेटरी, ठीक है। तो ये क्या हमारा हो गया, ये इसी के थ्रू जो हम पता लगा सकते हैं कि जो हमारा एलानिन है वो ऑप्टिकली एक्टिव अमीनो एसिड है और इसका जो कार्बन है वो कायरल है। आप यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर, अगर डेफिनेशन के हिसाब से जो है इस कार्बन से जो है फोर डिफरेंट कंस्टिट्यूएंट जो है वो अटैच होने चाहिए या फोर डिफरेंट जो है फंक्शनल ग्रुप अटैच होने चाहिए। यहाँ पे लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन जो है दो बार अटैच हुआ है, यानी कि यहाँ पे क्या हुआ, हाइड्रोजन है, यहाँ पर भी हाइड्रोजन, लेकिन अदर दो वैलेंस, अगर दो अदर वैलेंसी में अगर हम देखें तो यहाँ पे एक अमीनो ग्रुप अटैच है, एक कार्बोक्सिल ग्रुप अटैच है, तो ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। तो यहाँ पे जो दोबारा हाइड्रोजन अटैच हो गया है इसकी वजह से जो कार्बन है वो एक कायरल रह गया है, ठीक है। इसी की वजह से जो है ग्लाइसिन जो है वो ऑप्टिकली इनएक्टिव है। ये ग्लाइसिन क्या हो गया, ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है, ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है, ठीक है। अब ऑप्टिकली इनएक्टिव है क्योंकि इसके पास, इसके जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन में या वैलेंसी में क्या है कि आपको यहाँ पे दो हाइड्रोजन एटम देखने को मिल रहे हैं, जिसकी वजह से जो है ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है और ये एकायरल है। अब ये जो ऑप्टिकली इनएक्टिव है तो ये जो है प्लेन ऑफ, uh, पोलराइज लाइट्स को ना कि क्लॉकवाइज भी नहीं घुमा सकता है, रोटेट कर सकता है, ना ही एंटी क्लॉकवाइज कर सकता है। तो यहाँ पे डी और एल फॉर्म कोई नहीं हो सकती है, neither D, neither D nor L means positive negative, ठीक है। ये भी नहीं हो सकता है क्योंकि ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है, क्योंकि इसका कार्बन एटम ही जब एक कायरल है तो ये जो like it can not rotate the plane of polarise light clockwise और एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो ये जो मेन डिफरेंस है एक chiral and chiral amino acids में, तो यहाँ पे आपको जितने अमीनो एसिड आप पढ़ेंगे ट्वेंटी, तो यहाँ पे आपको सिर्फ ग्लाइसिन को छोड़ के, एक्सेप्ट ग्लाइसिन, आपके जितने अदर अमीनो एसिड्स हैं वो सारे आपको जो है they will be having chiral carbon atom and also they can like rotate the plane of polarized light either clockwise और anti clockwise, means they are optically active except glycine, ठीक है। तो ये एक रीजन था कि बहुत से लाइक exams में ये भी पूछा जाता है कि आप बताइए कि फोर ऑप्शन आपको दे दी जाएंगे और पूछा जाएगा कि बताइए आप इसमें से कौन सा जो अमीनो एसिड है वो ऑप्टिकली एक्टिव है और कौन सा ऑप्टिकली एक्टिव नहीं है, ये भी पूछ सकते हैं। तो रिवर्स में भी पूछ सकते हैं। तो अगर आपको ये पता होगा तो आप जो है इसका आंसर जो है वो हंड्रेड परसेंट दे पाएंगे। इसके अलावा दूसरा वे में वो पूछ सकते हैं, वो आपको मे बी जो है स्ट्रक्चर फॉर्मूला, जैसे मैंने आपको यहाँ बताया अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर, तो इस वे में भी आपको जो है वो चार ऑप्शन दे सकते हैं, क्योंकि बहुत से बच्चे जो है उनको स्ट्रक्चर नहीं पता होता है, लेकिन यहाँ पे आप जो है अपना कॉन्सेप्ट यूज़ कर सकते हैं और कॉन्सेप्ट की बेस पे अगर आपको यहाँ पे नहीं पता है ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर फॉर्मूला नहीं पता या एलानिन का नहीं पता या अदर अमीनो एसिड का आपको स्ट्रक्चर नहीं पता है, तब भी आप क्या कर सकते हैं कि आप अपने कॉन्सेप्ट को जो है लगा के आप पता लगा सकते हैं कि इनमें कौन सा जो अमीनो एसिड्स है या अदर कंपाउंड है वो जो है ऑप्टिकली एक्टिव है या उसके पास कायरल कार्बन एटम है या नहीं है बाय यूजिंग योर कॉन्सेप्ट। ठीक है, तो कॉन्सेप्ट लगा के आप चेक कर सकते हैं कि अगर यहाँ पे फोर डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंट किसी कार्बन से अटैच हैं तो ये ऑप्टिकली एक्टिव है, यानी कि कायरल कार्बन है। वहीं अगर आप देखें कि इसमें एक या दो जो है सेम कॉन्स्टिट्यूएंट है या फंक्शन ग्रुप है, इसका मतलब ये achiral है और ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है। तो इस वे में आप जो है इन क्वेश्चंस का जो है आंसर इजीली पता कर सकते हैं और सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, इसीलिए इसका जो कॉन्सेप्ट है वो आप अच्छे से जो है रिमाइंड कर लीजिए, ताकि आपको इससे रिलेटेड कोई भी अगर क्वेश्चन आता है तो आप उसे इजीली जो है वो सॉल्व कर सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा और वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। Till then take care, bye bye.